हेलो एवरीवन, हमने स्टार्ट किया था geography. Geography में हम अभी तक बहुत सारे टॉपिक्स देख चुके हैं, जैसे कि वेरियस स्टेट्स, उनके कैपिटल्स, साथ ही साथ कौन कौन से स्टेट कब कब बने। अब हम देखेंगे फिज़िकल geography. और फिज़िकल geography में आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी है, उसका चैप्टर थ्री है इंटीरियर ऑफ द अर्थ, पृथ्वी का आंतरिक भाग। और उसमें हम पहला टॉपिक जो देखेंगे वो देखेंगे Earthquake. पहला जो टॉपिक है वो है sources of the information about the interior of earth. तो हमको जो हमारी अर्थ है या पृथ्वी है उसके जो इंटीरियर पार्ट में क्या-क्या है वो कैसे पता चलेगा, क्योंकि अर्थ का जो रेडियस है वो है six three seven zero kilometre, छः हज़ार तीन सौ सत्तर किलोमीटर, और कोई भी उसके सेंटर तक पहुंचने में सक्षम नहीं है। अगर हमको ऑब्जर्वेशन लेना है या कुछ सैम्पल्स लेना है अर्थ के इंटीरियर में क्या मटेरियल है, तो ऐसी कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं? तो साइंटिस्ट हमको बताते हैं कि अर्थ के इंटीरियर में अलग-अलग मटेरियल अलग-अलग डेप्थ पे हमको गहराई में मिलते जाते हैं। और इंटीरियर ऑफ द अर्थ की जो मेजर नॉलेज है वो हमको एस्टिमेट और इन्फ्रेंसेस से मिलती है। तो इन्फॉर्मेशन जो हमको यहाँ से मिलने वाली है वो किसके थ्रू होगी, तो बहुत सारे ऑब्जर्वेशन हम लेते हैं और अलग-अलग मटेरियल का एनालिसिस करते हैं। जो ईजिली अवेलेबल मटेरियल है ना, जो उस अर्थ के सॉलिड पोर्शन का है, वो होते हैं रॉक्स। और ये रॉक्स हमको कहाँ से मिलेंगे, जैसे माइनिंग एक्टिविटी होती है उसके थ्रू हमको रॉक्स मिलते हैं और इन्हीं रॉक्स से हमको पता लगता है कि अर्थ के इंटीरियर में क्या क्या और कैसे कैसे मेटल्स वगैरह पाए जाते हैं। जैसे कि गोल्ड माइन देखिए साउथ अफ्रीका में है, ये तीन से चार किलोमीटर की डेप्थ पे है और इसके बियॉन्ड जो है जाना पॉसिबल नहीं हो पाता। इसके साथ साथ माइन माइनिंग के साथ साथ में बहुत सारे अदर प्रोजेक्ट भी है वो साइंटिस्ट परफॉर्म करते हैं ताकि वो अर्थ के जो है डीपर डीपर सेक्शन में और डेप्थ में जा सके, और ये बहुत क्रूशियल होता है। साइंटिस्ट ने दो अलग-अलग मेजर प्रोजेक्ट चलाए थे, एक था डीप ओशन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट और दूसरा इंटीग्रेटेड ओशन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट। तो ये याद रखिएगा कि साइंटिस्ट जो है अर्थ को मेजर कर, अर्थ के इंटीरियर में क्या-क्या मटेरियल पाए जाते हैं उसको अलग-अलग ऑब्जर्वेशन लेने के लिए अलग-अलग प्रोजेक्ट चलाते हैं या अलग-अलग जो है वो एनालिसिस करने के लिए अलग-अलग तरीका अपनाते हैं। तो उनमें से दो जो प्रोजेक्ट है हमने देख लिया, डीप ओशन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट और इंटीग्रेटेड ओशन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट। उसके साथ साथ ही जो माइनिंग एक्टिविटीज़ होती है, अलग-अलग रॉक्स मिलते हैं, हम उनसे हमको पता चलता है कि अर्थ के डेप्थ में किस टाइप के मटेरियल पाए जाते हैं और उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होते हैं। अभी तक की जो डीपेस्ट ड्रिल है जो हमने ड्रिलिंग की है वो है कोला, जो कि आर्कटिक ओशन में है। जो आर्कटिक ओशन में हम अभी तक 12 किलोमीटर की डेप्थ तक जा सकते हैं।
और इसी जो हमने ड्रिलिंग ड्रिलिंग प्रोजेक्ट्स चलाए हैं उसके थ्रू है हमको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है कि अलग अलग डेप्थ में किस टाइप के मटेरियल पाए जाएंगे। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट फिजिकल फीचर है वो है वॉल्केनिक इरप्शन, जिसको हम ज्वालामुखी कह सकते हैं। ज्वालामुखी जब इरप्ट होता है या फूटता है उस समय में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हम उसके थ्रू मिल सकते हैं, क्योंकि जैसे कि जैसे ही वॉल्केनिक इरप्शन होगा या ज्वालामुखी वो फटेगा तो उस समय में मॉल्टेन मटेरियल उसके अंदर से निकलता है जिसको हम कहते हैं मैग्मा। और ये कहाँ आ जाएगा? सरफेस ऑफ द अर्थ में। वॉल्केनिक इरप्शन के समय में ये ईज़िली अवेलेबल है और उसके समय में फिर ये लेबोरेटरी में हम इसका एनालिसिस कर सकते हैं। तो माइनिंग के थ्रू हमको डायरेक्ट सोर्सेज का पता चल गया। अब देखते हैं हम इनडायरेक्ट सोर्सेज से कैसे पता लगा सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, जो हमको वहाँ से प्रॉपर्टीज़ या मैं जो अलग अलग मटेरियल मिला है या मैटर मिला है उसकी प्रॉपर्टीज़ को देखेंगे। ये देखा गया है कि अलग अलग डिस्टेंस पे जो अर्थ की सरफेस है, जैसे जैसे हम इंटीरियर की तरफ बढ़ते जाएंगे तो जो मटेरियल हमको मिलते जाएंगे ना उसका घनत्व है, उसकी डेंसिटी है, वो बढ़ती जाएगी। तो यही कह रहा है कि जैसे कि जैसे ही डेप्थ बढ़ेगी अलग अलग मटेरियल्स मिलते जाएंगे और उन मटेरियल की जो डेप्थ डेप्थ के साथ में डेंसिटी या घनत्व बढ़ते जाएगा। तो अब ये पॉसिबल हो पाया है कि हम कैसे अलग अलग जो मटेरियल हमको मिल रहा है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स चेंज होते जाते हैं, किस दर से चेंज होते हैं वो पता लगता है। तो हमारे अर्थ की जो टोटल थिकनेस है वो साइंटिस्ट को पता है और उसके साथ ही वो देख सकते हैं कि टेम्परेचर, प्रेशर, ताप, दाब और घनत्व डेंसिटी किसी मटेरियल का अलग अलग डेप्थ में कैसे हो सकता है। और इसी कैरेक्टरिस्टिक्स को यूज़ करते हुए वो अलग अलग लेयर जो अर्थ में पाई जाती है उसको डिस्टिंग्विश या उसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। अनदर सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन हो सकता है मीटियोर्स। मीटियोर्स जिसको हम धूमकेतु भी कहते हैं, जो आ, कुछ सॉलिड जो लैंड पार्टिकल होता है आउटसाइड द अर्थ, जिसको हम प्लेनेटरी एलिमेंट्स भी कहते हैं। ये अगर अर्थ में आकर के टकराते हैं या अर्थ में आके गिरते हैं तो उस समय में आ, हम इनकी जो प्रॉपर्टीज़ है कुछ हद तक सिमिलर होती है जो अलग अदर प्लैनेट्स हैं और हमारे अर्थ के। तो इसको भी अब ऑब्जर्व कर ऑब्जर्व कर सकते हैं कि अलग अलग जो मीटियोर्स यहाँ पर अर्थ पे आ रहे हैं उनकी जो सॉलिड बॉडी जो बनी है अलग अलग मटेरियल्स के, समहाउ वो अलग अदर प्लैनेट से या हमारे प्लैनेट से मिलती जुलती हैं। इसके उसके तहत भी हम पता लगा सकते हैं कि हमारे अर्थ में अगर वो उसके फीचर्स हमारे अर्थ से मिलते जुलते हैं तो हमारे अर्थ का इंटीरियर स्ट्रक्चर भी कैसा होगा। दूसरा जो सोर्स इनडायरेक्ट सोर्स है वो है ग्रेविटेशन। ग्रेविटेशन है वो हमेशा हर जगह पे सेम नहीं होता है, अलग अलग लैटिट्यूड पे अलग अलग होता है। पोल्स में ये ज़्यादा होता है, इक्वेटर में कम होता है, क्योंकि जैसे ही डिस्टेंस फ्रॉम सेंटर बढ़ते जाएगा, इक्वेटर में जो डिस्टेंस है वो सबसे ज़्यादा होगा, पोल्स में कम होगा। तो ग्रेविटी की वैल्यू किसी भी मटेरियल की मास पे डिपेंड होती है। तो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास होगा, मटेरियल होगा, अलग अलग टाइप के मटेरियल अलग अलग जगह पे अर्थ में पाए जाएंगे, उसके हिसाब से ही ग्रेविटेशन डिपेंड करता है या गुरुत्वाकर्षण डिपेंड करता है। तो अर्थ के अलग अलग सरफेस में ग्रेविटी की वैल्यू अलग अलग होती है और इस ग्रेविटी, ये जो ग्रेविटी है वो अलग अलग मटेरियल पे डिपेंड करती है। मैग्नेटिक सर्वे ने और इन्फॉर्मेशन बताया है कि मैग्नेटिक मटेरियल अर्थ के क्रस्ट के पोर्शन में पाए जाते हैं और इनका डिस्ट्रीब्यूशन है वो अलग अलग पार्ट में होता है। अब देखते हैं Earthquake क्या होता है। तो Earthquake नथिंग बस कुछ सिस्मिक वेव्स होती है। Earthquake के आने के लिए कुछ वेव्स जो है वो ज़िम्मेदार होती है, जिसको हम कहते हैं सिस्मिक वेव्स। और ये ही कंप्लीट पिक्चर या पूरी तरीके से अगर बताना चाहें अर्थ के बारे में कि अर्थ में कैसे लेयर्स पाए जाते हैं उसके इंटीरियर में, तो यही सिस्मिक वेव्स के थ्रू हमको पता लगता है। Earthquake को अगर सिंपल भाषा में देखा जाए तो इसको कह सकते हैं शेकिंग ऑफ अर्थ। और ये एक नेचुरल इवेंट है, ये होता है क्योंकि हमारे अर्थ के अंदर से एक एनर्जी रिलीज़ होती है जो कि वेव्स के फॉर्म में सारे डायरेक्शन में प्रोपोगेट होती है। तो हमने देखा कि Earthquake क्या है, तो Earthquake is nothing but the shaking of earth. अब अर्थ शेक क्यों करती है, इसको देख लेते हैं। तो ये है release of energy occurs along the fault. हमारी जो अर्थ है उस वो अलग अलग प्लेट्स में डिवाइडेड है और उन्हीं प्लेट्स जो वो जो प्लेट्स है वो सारे रॉक्स की प्लेट है। उन रॉक्स की प्लेट का पास आना या फिर डाइवर्ज होना या कॉन्वर्ज होना, वही सब कारण है जिसके कारण से अर्थ जो है वो शेक करती है। और इसी कारण से एनर्जी रिलीज़ होगी और वही एनर्जी रिलीज़ होने के कारण अर्थ शेक करती है। अगर मान लीजिए अगर कोई रॉक है वो एक दूसरे की तरफ मूव करें, टू प्लेट्स एक दूसरे की तरफ मूव करिए, उस केस में फ्रिक्शन होगा वो बढ़ेगा। लेकिन इन केस अगर प्लू जो प्लेट्स है वो अलग अलग हो रही है, दूर जा रही है, तो उस केस में जो फ्रिक्शन होगा या घर्षण होगा वो कम होगा। इसी तरीके से जो रॉक्स है वो अलग अलग ब्लॉक्स, रॉक्स के ब्लॉक है वो अलग अलग डिफॉर्म हो जाएंगे और जो क्रैक्स है वो डेवलप होते हैं। ऐसे ही एनर्जी रिलीज़ होगी।
एनर्जी रिलीज़ होगी, सारे डायरेक्शन में फैलेगी और जहाँ से एनर्जी रिलीज़ होती है उसको कहते हैं फोकस। ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, याद रखिएगा। Earthquake में जब आएगा, एनर्जी रिलीज़ होगी, तो जिस पॉइंट से एनर्जी रिलीज़ होगी इसको कहते हैं फोकस और अल्टरनेटिवली इसको हम कहते हैं हाइपो सेंटर। जो एनर्जी रिलीज़ हुई है वो वेव्स के फॉर्म में ट्रेवल करेगी डिफरेंट डायरेक्शन में और जहाँ पर वो सरफेस पे पहुँची उसको कहते हैं एपिसेंटर। जब भी Earthquake आता है तो हमेशा न्यूज़ में या कहीं पर भी आप देखेंगे तो दो चीज़ें बोलते हैं कि फोकस कहाँ है और एपिसेंटर कहाँ है। तो फोकस वो जगह है जहाँ से जो Earthquake की वेव्स चालू होती है सारे डायरेक्शन में फैलना, फैलते फैलते जब वो सरफेस तक पहुँचेगी तो सरफेस में जिस पॉइंट पे वो पहुँचेगी उसको कहते हैं एपिसेंटर। और यही वो जगह है जहाँ पर हम पहली बार जो है Earthquake को महसूस कर सकते हैं, जब हमारा जो अर्थ का सरफेस है वो शेक होने लगेगा, दैट इज़ द एपिसेंटर। अगर हम पोजीशनिंग देखें तो फो, फोकस जहाँ से वेव्स ओरिजिनेट हो रही है उसके जस्ट ऊपर में सरफेस में जो पॉइंट होगा उसके ऊपर ही एपिसेंटर हमको मिलेगा। फोकस के जस्ट ऊपर में ही हमको एपिसेंटर मिलेगा। अब देखते हैं Earthquake के कौन-कौन सी वेव्स होती हैं। सारे जो प्राकृतिक भूकंप है या नेचुरल Earthquake है ना, वो लिथोस्फीयर पे होते हैं, डिफरेंट लेयर्स ऑफ अर्थ में होते हैं, जो कि हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। और ये बहुत सफिशिएंट है कि हम जान सके लिथोस्फीयर वो ऐसा पोर्शन है जो अर्थ के डेप्थ में 200 किलोमीटर तक पाया जाता है। और एक इंस्ट्रूमेंट है जिसको कहते हैं हम सिस्मोग्राफ, ये अलग-अलग वेव्स को रिकॉर्ड करने का काम करते हैं जो कि अर्थ के सरफेस में ओरिजिनेट हो रही हैं। और एक कर्व होता है Earthquake का, उसको रिकॉर्ड किया, किया जाता है थ्रू सिस्मोग्राफ। और यही कर्व जब रिकॉर्ड किया गया तो उस समय अलग-अलग सेक्शन हमको मिले कर्व के, अलग-अलग सेक्शंस हमको मिले Earthquake, Earthquake के। और इसी Earthquake के जो बेसिकली दो टाइप के वेव्स हमको मिले, एक होते हैं बॉडी वेव्स, दूसरा होता है सरफेस वेव। बॉडी वेव्स जो जनरेट होती है ये एनर्जी रिलीज़ होने के कारण होती है और कहाँ होगी, फोकस पे, और ये सारे डायरेक्शन में मूव करेगी through the body of the earth. और यही जो बॉडी वेव जब सरफेस तक पहुंचेगी तो सरफेस के रॉक से इंटरेक्ट करके एक नई टाइप की वेव बनाएगी जिसको हम कहते हैं सरफेस वेव। तो ये याद रखिए कि Earthquake में दो टाइप की वेव्स होती है, एक होती है बॉडी वेव्स जो कि फोकस से आ रही है जैसे ही एनर्जी रिलीज़ हुई, और दूसरा जो सरफेस में पहुंच रही है, सरफेस में पहुंचने के बाद रॉक से टकराने के बाद नई टाइप की वेव बनेगी जिसको हम कहेंगे सरफेस वेव्स। और ये जो वेव्स है ये सरफेस में फैलती जाएंगी।
जैसे जैसे वेव्स का प्रोपोगेशन होगा, उनकी वेलोसिटी चेंज होते जाएगी अलग अलग मटेरियल के हिसाब से और वो मटेरियल कैसे डिफ़र करेंगे तो अपने घनत्व या डेंसिटी के हिसाब से। ज़्यादा डेंस मटेरियल रहेगा तो वेलोसिटी ज़्यादा रहेगी, अगर अगर डेंसर नहीं रहेगा तो वेलोसिटी कम रहेगी। उनका डायरेक्शन भी चेंज होता है जैसे ही वो रिफ्लेक्ट या रिफ्रैक्ट होती हैं। और ये रिफ्लेक्शन ये रिफ्लेक्शन भी किस पे डिपेंड करेगा तो ये भी मटेरियल के घनत्व या डेंसिटी पे डिपेंड करेगा। हमने देखा था कि दो टाइप की वेव्स है, एक है एक है बॉडी वेव्स जो कि फोकस से आ रही है तो बॉडी वेव्स को भी हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, जिसमें से एक वेव होगी पी वेव और दूसरी वेव होगी एस वेव। और तीसरे टाइप का हमने क्या देखा तो surface waves. दो टाइप की बॉडी वेव्स हुई, जिसमें एक पी वेव हुआ और एक हुआ एस वेव। पी वेव जो है वो बहुत फास्ट मूव करती है, इसकी स्पीड ज़्यादा होती है और ये पहली होती है जो सरफेस तक पहुंचती है और इन्हीं को हम कहते हैं primary waves. P waves sound waves की तरह होती है, ये गैसेस, लिक्विड, सॉलिड तीनों तरह के मीडिया मटेरियल में से प्रोपोगेट हो सकती है, लेकिन एस वेव है वो सरफेस तक पहुंचने के लिए थोड़ा टाइम लगाती है, इसलिए इनको हम कहते हैं सेकेंडरी वेव। तो पी का मतलब होता है प्राइमरी, एस का मतलब होता है सेकेंडरी। प्राइमरी वेव जो है वो तीनों मीडियम में, मतलब वाटर, एयर और गैस कह सकते हैं आप, या सॉलिड, लिक्विड और गैस, तीनों टाइप के मटेरियल के थ्रू प्रोपोगेट हो सकती है। और एस वेव जो है वो सिर्फ सॉलिड मटेरियल के थ्रू ही प्रोपोगेट हो सकती हैं। और यही जो प्रॉपर्टी है एस वेव की, यही साइंटिस्ट को मदद करती है कि कैसे इंटीरियर अर्थ के इंटीरियर के स्ट्रक्चर को वो स्टडी कर सके। अब ये जब रिफ्लेक्शन होगा तो ऐसे जो एस वेव वहीं से वापस आएगी जहाँ से, जहाँ पर हमको सॉलिड मटेरियल मिलेगा, और इसी वेरिएशन के कारण से हमको हेल्प मिलती है सिस्मोग्राफ में अलग-अलग रीडिंग्स लेने में। Surface वेव जो होती है ये सबसे आखिरी में सिस्मोग्राफ में इनकी रीडिंग पता चलती है, और ये जो surface वेव है सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होती है। ये डिस्प्लेसमेंट ऑफ रॉक्स कर सकती है और स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ जो है, मतलब डिफरेंट बिल्डिंग्स हो गए, सारा कुछ है वो तहस नहस हो सकता है थ्रू surface waves. तो अभी हम, अभी तक हमने देखा कि दो टाइप की वेव्स होती है, एक होती है बॉडी वेव और दूसरा होता है surface wave. Body wave दो टाइप की, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी जो कि तीनों टाइप के मटेरियल से प्रोपोगेट हो सके, सॉलिड, लिक्विड और गैस मीडियम से, और एस वेव सिर्फ रिफ्लेक्ट होगी आपके सॉलिड मटेरियल से।
तो सॉलिड मटेरियल से अगर वो रिफ्लेक्ट होती है तो पता सिस्मोग्राफ में इनकी रीडिंग्स आ जाएगी। और सबसे लास्ट में जिस वेव की रीडिंग आती है वो होती है surface waves, और यही सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होती हैं। अब देखते हैं कि Earthquake जो है उसमें वेव्स का प्रोपोगेशन कैसे होगा। वेव्स अलग-अलग तरीके से ट्रैवल करती हैं और जैसे ही वो प्रोपोगेट करेंगी वाइब्रेशन होने लगेगा on the body of the rocks. अलग-अलग रॉक्स की बॉडी में वाइब्रेशन होने लगेगा जैसे जैसे वो पास हो जाएंगी। पी वेव्स का जो वाइब्रेशन होगा वो पैरेलल होगा to the direction of waves. वैसे ही जो प्रेशर एग्जर्ट होगा वो अलग-अलग डायरेक्शन में होगा। अभी जो तीन तरीके की वेव्स हमने देखी वो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में वाइब्रेट होती हैं। परपेंडिकुलर डायरेक्शन में वाइब्रेट होगी जैसे जैसे वो प्रोपोगेट होते जाएंगी। S waves perpendicular wave direction vertical plane में बनाती है और ये ट्रफ और क्रेस्ट है इसको क्रिएट करेगी। जैसे कि हम अगर डायग्राम में देखिए, देखिए ऐसे अगर हम डायग्राम बनाते हैं वेव का तो ये जो होता है ये होता है ट्रफ और ये होता है क्रेस्ट। तो ट्रफ और क्रेस्ट के फॉर्म में प्रोपोगेट होने वाली वेव्स कौन सी, तो एस वेव्स। और इस ये जो surface वेव है जैसे मैंने बताया था most damaging type of waves होती हैं। अभी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है कॉन्सेप्ट है वो देखते हैं कि इमरजेंस ऑफ शेडो जोन। हम जानते हैं कि Earthquake, Earthquake को मेजर करने के लिए सिस्मोग्राफ का यूज़ करते हैं और ये जो लोकेशन है अर्थ की उससे थोड़ा दूर में होता है। और ऐसे सम जगह होती है जहाँ पर वेव्स जो है उसको रिपोर्ट नहीं किया जा सकता, ऐसे ही जोन को हम कहेंगे शेडो जोन। तो स्टडीज़ ये बताती हैं कि ऑल टुगेदर अलग-अलग टाइप के शेडो जोन जो है वो मिलते हैं। अब हम इसको डायग्राम के थ्रू देखेंगे कि पी वेव्स और एस वेव के शेडो जोन कहाँ कहाँ हैं। अगर आप मान लीजिए कि 105 डिग्री का 5 डिग्री पे अगर एक लाइन खींचते हैं फ्रॉम the epicentre, तो पी वेव्स जो होंगी और एस वेव्स जो होंगी उनका अराइवल अलग-अलग टाइम पे होगा। और one zero one forty five degree अगर सिस्मोग्राफ रिकॉर्ड करे फ्रॉम the epicentre तो अराइवल ऑफ क्या हो जाएगा, P waves, but S wave उस समय तक नहीं आई रहेगी। 105 डिग्री से लेके 145 डिग्री जो कि एपिसेंटर से हमने खींची है इसी को हम कहते हैं शेडो जोन। जैसे मान लीजिए ये एपिसेंटर है, यहाँ पर मान लीजिए 105 डिग्री है, ये है 145 डिग्री, तो इसके ही बीच में हमको मिलेगा shadow zone. The shadow zone of S wave is much larger than the P waves. मतलब एस वेव का जो शेडो जोन होगा वो पी वेव के शेडो जोन से हमेशा बड़ा होगा।
एस वेव का जो शेडो जोन होगा वो 40 परसेंट से ज़्यादा अर्थ सरफेस को कवर करेगा। और जो पी वेव्स है वो 105 और 145 डिग्री से अवे होगा फ्रॉम द एपिसेंटर. इस तरीके से हमको एस और पी वेव का जो शेडो जोन है वो पता लगता है। अब देखते हैं हम टाइप्स ऑफ Earthquake क्या होते हैं। फर्स्ट है most common type of earthquake, जिसको हम टेक्टोनिक Earthquake कहते हैं, और ये जनरेट होता है रॉक्स के स्लाइड होने से अलॉन्ग द फॉल्ट प्लेन. और स्पेशल क्लास का जो सेकंड हम देख रहे हैं वो स्पेशल क्लास का टेक्टोनिक Earthquake है, जिसमें वॉल्केनिक जो Earthquake है वो होगा। अब देख लीजिए, पहले शेडो जोन का जो डायग्राम है मैं बता देती हूँ। इसमें देखिए, मैंने जैसे बताया था कि पी वेव्स है जो सॉलिड, लिक्विड और गैशियस तीनों मीडियम में जा सकती है, तीनों मटेरियल के थ्रू पास हो सकती है। देखिए, जैसे कि हमको पता है कि जो अर्थ का कोर है वो लिक्विड है, सॉरी मेंटल जो है वो लिक्विड है, तो कोर के थ्रू भी पास हो रही है, मेंटल के थ्रू भी पास हो रही है और क्रस्ट के थ्रू भी पास हो रही है। और इसका जो वेरिएशन है ये कहाँ से हो रहा है, 105 डिग्रीज। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ जो एपी सेंटर है इसका एपी सेंटर से 103 डिग्री, यहाँ पर भी 103 डिग्रीज, इस तरीके से ये प्रोपोगेट होना स्टार्ट होती है। और मैक्सिमम कहाँ तक जाएंगी, तो मैक्सिमम जाती हैं one, one forty five degrees तक। अब देखते हैं एस वेव्स। एस वेव्स का शेडो जोन, जैसे मैंने बताया था कि जो एस वेव है उसका प्रोपोगेशन सिर्फ सॉलिड मीडियम के थ्रू होगा, तो सॉलिड जहाँ जहाँ तक है वहाँ तक के मूव करेगी और देखिए, और जहाँ पर नहीं हुआ तो ये डिफ्लेक्ट हो जाती हैं। इनका भी जो शेडो जोन होगा वो one, one zero three degree तक होता है। ये देखिए, ये इसका शेडो जोन है। हमने दो टाइप के Earthquake देख लिए। पहला देखा कि रॉक के स्लाइड होने से होगा, दूसरा देखा वॉल्केनिक इरप्शन के कारण होगा। अब देखते हैं माइनिंग एक्टिविटीज़ के कारण होने वाला। तो नेक्स्ट जो Earthquake है वो माइनिंग एक्टिविटी के कारण होगा। अंडरग्राउंड जो माइंस है वो कोलैप्स हो जाती हैं, उसके कारण से ही Earthquake आता है। और फोर्थ टाइप का है वो है ग्राउंड शेकिंग। ये केमिकल एक्सप्लोजन के कारण हो सकता है या न्यूक्लियर डिवाइसेस के कारण हो सकता है। इसको हम एक्सप्लोजन Earthquake कहते हैं। अब नेक्स्ट जो टाइप का Earthquake है, फिफ्थ टाइप का, वो होगा बड़े-बड़े रिजर्वायर्स के कारण। और इन्हीं रिजर्वायर्स में अगर कुछ फॉल्टिंग आ जाती है उसके कारण से Earthquake है वो इंड्यूस होगा। अब देखते हैं कि Earthquake को मेजर कैसे करेंगे। Earthquake को मेजर करने के लिए एक स्केल होती है जो अलग-अलग मैग्नीट्यूड और इंटेंसिटी जो शॉक है उसको मेजर करती है। इन्हीं मैग्नीट्यूड को मेजर करने के लिए जो स्केल है उसको हम कहते हैं रिक्टर स्केल।
और मैग्नीट्यूड रिलेट करता है किस टाइप की एनर्जी या कितनी एनर्जी रिलीज़ हो रही है Earthquake के समय में। ये मैग्नीट्यूड एक्सप्रेस हम करते हैं ज़ीरो से टेन के रेंज में। ये जो इंटेंसिटी है इस स्केल की, उसको नेम किया गया है एक इटालियन सिस्मोलॉजिस्ट थे, उनके नेम के आफ्टर जिनका नाम था मैकॉली। ये स्केल से हमको पता चलता है कि किस इंटेंसिटी का डैमेज, किस इंटेंसिटी का डैमेज या रेंज ऑफ इंटेंसिटी पता चलती है कि कितना डैमेज हुआ है थ्रू दिस स्केल. मतलब ज़ीरो से लेकर टेन तक पॉइंट में इसको रेटिंग वो मेजर किया जाएगा कि आ, किसी भी वेव्स की इंटेंसिटी क्या है, पी वेव्स, एस वेव जो कि बॉडी वेव्स होती हैं या surface waves की। अब देख लेते हैं इफ़ेक्ट ऑफ Earthquake, ये सब हम लोग जानते ही हैं, फिर भी एक बार देख लेते हैं। Earthquake एक नेचुरल हजार्ड है और इमीडिएट हजार्डस इफेक्ट इसके क्या क्या होते हैं। Ground shaking, differential ground settlement, जो जो भी फॉल्टिंग आएगी वो, लैंड और मड स्लाइड्स हो जाएँ, स्लाइड हो जाएंगे, सॉइल का लिक्विफिकेशन हो जाएगा, एवलांचेस आएंगे, ग्राउंड लर्चिंग होगी, ग्राउंड डिस्प्लेस हो सकता है, फ्लड आ सकते हैं डैम से, फायर लग सकते हैं अगर मान लीजिए शॉर्ट सर्किट एक्सेट्रा हुआ तो, स्ट्रक्चर कोलैप्स हो सकते हैं, बिल्डिंग्स वगैरह का गिरना, ऑब्जेक्ट्स गिर सकते हैं, सुनामी आ सकती है। इनमें से पहले छः जो हमने देखे वो लैंड फॉर्म से डिपेंड करती है। बाकी जो हमने नेक्स्ट देखी उसमें जो सारा है वो लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है, प्रॉपर्टीज़ को डैमेज कर सकता है। और वैसे ही अगर हम देखें, अगर समुद्र के तल में अगर Earthquake आना शुरू होता है या वेव्स प्रोपोगेट होती है तो उसी से आता है सुनामी। और इन्हीं जो ओशनिक वाटर वेव्स होती है उसी की इतना ज़्यादा मैग्नीट्यूड होता है कि बहुत सारे ट्रेमर्स या कह सकते हैं हाई एल्टीट्यूड या हाई ट्रफ और क्रेस्ट वाली जो वेव्स है वो आने लगेगी और ज़्यादा सेक्शन है वो ग्राउंड का कवर करेगी और बहुत सारे जनमान की हाना हानि होती है इसके केस में। ऐसा जो सुनामी जो ओशियनिक वेव्स होती है या ओशियनिक Earthquake होती है, इसकी इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा हाई रहती है और इस इंटेंसिटी की इंटेंसिटी अगर हम रिक्टर स्केल में देखें तो फाइव से ज़्यादा की होती है।
अब जो Earthquake है, frequency of earthquake occurrence अगर हम देखें तो एक नेचुरल हज़ार्ड होता है। अगर ट्रेमर ज़्यादा हुआ, हाई मैग्नीट्यूड का Earthquake अगर आ रहा है, उस केस में हैवी डैमेज हो सकता है लाइफ और प्रॉपर्टी सबका। सारे जो ग्लोब है उसमें ज़रूरी नहीं है कि एक तरह की शॉक जो है उसको एब्जॉर्ब ऑब्ज़र्व किया जाए, क्योंकि अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग टाइप के मटेरियल्स पाए जाएँगे in the interior of earth और उनकी डेंसिटीज़ भी अलग होगी। उसके साथ ही जो स्ट्रेंथ ऑफ क्वेक्स है या स्ट्रेंथ ऑफ वेव्स है वो अलग-अलग होंगी। अब देखिए ये जो मैप है ये वर्ल्ड मैप है। वर्ल्ड मैप के थ्रू हम देख रहे हैं, अगर यहाँ पर अगर इसका एपिसेंटर है Earthquake का, एक हमने जो ऑब्जर्वेशन है वो ली है, तो उसके थ्रू Earthquake जो वेव्स है वो प्रोपोगेट होते जा रही हैं। तो इसी कारण आंध्र प्रदेश तक जो वेव पहुँची वहाँ पर 200 लोगों की डेथ हुई, पौंडीचेरी में 100, केरला में 100, तमिलनाडु में 1567, श्रीलंका में 4500 से ज़्यादा लोगों की या आप कह सकते हैं कैजुअल्टीज़ हुई। वैसे ही अंडमान अंडमान निकोबार में 1000, मलेशिया, इंडोनेशिया में 2200, इस तरीके से जो है Earthquake जो है वो Earthquake की वेव्स प्रोपोगेट होती है और अलग-अलग स्ट्रक्चर में अलग-अलग इन्फ्लुएंस ये करती है। तो गाइज आज का ये टॉपिक पूरा कंप्लीट होता है। हमने Earthquake देखा, उसकी वेरियस टाइप्स देखे, अलग-अलग वेव्स देखी, उनका पैटर्न देखा, शेडो जोन देखा। शेडो जोन के बाद हमने देखा कि जो Earthquake है उसका इफ़ेक्ट क्या होगा और वेव्स कैसे प्रोपोगेट होती है, ये सब हमने देखा। कल हम देखेंगे स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ कैसा होता है।